पुर्वांचल एक्स्प्रेस न्यूज के इजवे पोर्टल पर आपका स्वागत है आईए देखते हैं इस वक्त के बड़ी खबर जिलादिकारी कारियाले पर खड़ी यह महिलाएं बिलरिया गंस्थाना छेतर के छीही गाओं की रहने वाली हैं इन महिलाओं का कहना है कि गाओं में घनी आबादी के बीच एक शराब की दुकान है जिसके वज़े से महिलाओं और बच्चों का जीना दूबर हो गया है इन महिलाओं ने बताया कि यहां आए दिन शराबी महिलाओं के उपर चीटा कसी करते हैं गाओं में कम उम्र के बच्चे भी नशे के गिरफत में हैं इतना ये नहीं महिलाओं का कहना था कि शराब बेचने वाला सेल्समाइन कोई और नहीं एक महिला ही है जिसको देखने के बाद लोग एक की वज़ाए दो दो बोतले शराब पी जाते हैं ऐसे में गाओं की स्थिती बेहत खराब चल रही है नौजवान बच्चे बूड़े सभी नसे के गिरफ्त में चल रहे हैं लिहाजा जल से जल इस दुकान को आबादी से दूर खटवाया जाए ताकि गाओंवानों का चैन से जीना हो सके अची ही गाओं में सिंगाल यादो भरावली के ठिकदार है क्या कुछ उनके द्वारा कुछ अपसद भी कहा जाता है क्योंकि हम देखिए बिलरियां गंज थाने में गए ओहीं भी हम लोग का सुनवाई नहीं कि डेट दे रहे थे आज आएंगे कल आएंगे हम लोग का पर सानी की उसके पती साओधी रहता है कमाता है पुरा 35,000 महिना कमाता है डिलाइबरी में गया है अब महिरा दुकान पे बढ़ती महिला दुकान चलाती जिसे एक सीसी पीना रहता वो दूसी सी पीता है महिला देखकर पीता है 15 साल से है लेकिन अब 3 साल से ज़्याद हम लोग गुसखोर बैटे हैं, 10,000-15,000 लेते हैं, आते हैं सब, पैसा लेकर चले जाते हैं, हम लोग की सामने लेते हैं पैसा, और 10 साल के जो बच्चे हैं, वो भी पी के पी लेते हैं, स्कूल नहीं जाते हैं, माबाप बोलते हैं, तो माबाप का हाथ पकड़ लेते हैं, गाली भी द पीक के लोग आई हैं तो मेरा रोग घर में रहे लिए जैसी दुलाइन भहली बुजरुग भहली माँ भहली बहिन भहली तो बहरे रहे जोटा उखार के बहरे लिया के मार रिस्टार्ट करें लोग अक्वी छोड़ाए आवेला तो सिधा तो रनका करेला तो लोन आपन घर ज